जय हिंद साथियों। तो Haryana Police Constable के पीएमटी स्टार्ट हैं, मेल कैंडिडेट का पीएमटी हो रहा है। 16 जुलाई से ही इनके पीएमटी स्टार्ट हैं और इनका पीएमटी जो समाप्त हो जाएगा वो 23 जुलाई तक समाप्त हो जाएगा। और देखिए फाइनल 20 अगस्त तक इसका फाइनल रिजल्ट देने का भी लक्ष्य इनका है, क्योंकि एक आर्टिकल्स में आप लोगों ने देखा होगा कि 15 अगस्त तक बताया था, किंतु थोड़ा सा डिले हो सकता है, 20 से 25 अगस्त तक हो सकता है, क्योंकि थोड़ा सा डिले 3 से 4 दिन ज़्यादा टाइम लेकर इन्होंने पीएमटी स्टार्ट किया। आर्टिकल में बताया गया था कि 12 जुलाई तक हो जाएगा, किंतु इन्होंने 16 जुलाई से स्टार्ट किया। तो आप ये समझिए कि 20 से 25 अगस्त तक वैकेंसी आपका कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही फास्ट काम कर रहे हैं। अभी देखिए इनका रनिंग कराना है, हम बात करेंगे कि इनके रनिंग कब तक होंगे, क्योंकि अभी तो केवल पीएमटी हो रहा है, अभी इनका रनिंग नहीं हो रहा है, तो इनका रनिंग कब से शुरू हो सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और फीमेल कैंडिडेट का तो अभी पीएमटी भी नहीं हो रहा है, तो फीमेल कैंडिडेट के पीएमटी कब से होने की संभावना है उसके बारे में भी बात करेंगे। और रिटन एग्जाम आपका कब तक होगा, क्योंकि एक नई वैकेंसी भी बहुत ही जल्द आपको इसी साल देखने को मिल सकती है, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि फीमेल कैंडिडेट का पीएमटी कब होगा। देखिए 23 जुलाई तक इनका चलेगा, उसके बाद पूरी संभावना है कि 24 या फिर 25 तक फीमेल कैंडिडेट के भी पीएमटी स्टार्ट हो जाएं। अगर 24 को स्टार्ट नहीं होता है, एक दो दिन ये गैप देंगे एब्सेंट वालों का, तो यहाँ पर जो संभावना पूरी लग रही है 25 या फिर 26 जुलाई से फीमेल कैंडिडेट के पीएमटी स्टार्ट हो सकते हैं, क्योंकि इन्होंने जो यहाँ पर पूरा ग्राउंड बुक करके रखा हुआ है वो केवल 31 जुलाई तक बुक करके रखा हुआ है, तो 31 जुलाई तक इन्हें पीएमटी समाप्त करना है। तो इसीलिए ये पूरी संभावना है कि 26 जुलाई से या फिर 25 जुलाई से फीमेल कैंडिडेट के पीएमटी स्टार्ट हो जाएंगे और फाइनल 31 जुलाई तक ये कंप्लीट कर लेंगे पीएमटी। तो फीमेल कैंडिडेट भी तैयार हो जाएं, बहुत ही जल्द आपका भी लिस्ट आने वाला है। और एडमिट कार्ड आपका 2 से 3 दिन पहले आएगा, क्योंकि 2 से 3 दिन पहले ही जारी होता है। अब बात करते हैं रनिंग का कि रनिंग कब से शुरू हो सकता है, क्योंकि 31 जुलाई तक पीएमटी चलेगा, उसके बाद आपका रनिंग होगा। और रनिंग जो होने की संभावना है वो अगस्त के फर्स्ट वीक से होने की संभावना है। तो अगस्त के फर्स्ट वीक तक शुरू हो जाएगा आपका रनिंग, अर्थात 7 अगस्त से पहले पहले आपका रनिंग शुरू हो जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन रनिंग चलेगा। अब बात कर लेते हैं एग्जाम डेट की कि आखिर एग्जाम कब तक शुरू होंगे। उसके बाद बात करते हैं नई वैकेंसी के बारे में कि cet qualifying से कराने की बात चल रही है। अभी देखिए बात करते हैं एग्जाम डेट की कि एग्जाम कब से शुरू हो सकते हैं। देखिए एग्जाम जो शुरू होने की संभावना है वो पूरी संभावना है कि 15 अगस्त के बाद आपके एग्जाम शुरू हो, तो 15 अगस्त के बाद एग्ज़ाम शुरू हो सकते हैं। 20 अगस्त से आप ये कह सकते हैं 20 अगस्त से पहले पहले आपके एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे और इस मंथ के एंड तक ये वैकेंसी फाइनल कंप्लीट कर ली जाएगी, आपके फाइनल रिजल्ट भी आ जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ही फास्ट प्रोसेस होने वाला है। आप लोग अपने रिटर्न एग्ज़ाम की भी तैयारी करते रहिए और एग्ज़ाम जो होगा वो मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट का साथ में ही होगा। तो आप अपने एग्ज़ाम की भी तैयारी करते रहिए। 15 अगस्त के बाद आपके एग्ज़ाम शुरू होने की संभावना है, तो एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। और इसके एग्ज़ाम की तैयारी के लिए बेस्ट बुक है जो कि लास्ट समय में एक कंप्लीट रिवीजन आपका करता है, तो उसके लिए आपको चक्षु प्रकाशन का बुक मिल जाएगा। इस बुक में प्रीवियस ईयर में आए हुए सभी सेट को कवर किया गया है। जितने भी प्रीवियस ईयर के सेट हैं आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगा। और प्रीवियस ईयर में आए हुए सभी प्रश्नों के हर एक ऑप्शन का डिटेल एक्सप्लेनेशन इसमें दिया गया है। अगर आप देखेंगे तो हर एक प्रश्न का डिटेल एक्सप्लेनेशन इसमें मिल जाएगा, क्योंकि आपको भी पता होगा या तो प्रीवियस ईयर के प्रश्न या तो उसी से रिलेटेड प्रश्न आगे एग्जाम में आते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से आपका कंप्लीट सिलेबस कवर हो जाता है प्रीवियस ईयर के प्रश्न के बेस पर, क्योंकि जब तक आपको प्रश्न ही नहीं पता चलेगा कि कैसे प्रश्न आते हैं तो आप नहीं समझ पाएंगे कि रियल में आपको पढ़ना क्या है। तो ये बुक आपके लिए बहुत ही बेहतरीन होगा, क्योंकि हर एक सेक्शन का इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दिए गए हैं जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। जैसा कि जीएस का प्रीवियस ईयर में सभी पूछा गया प्रश्न आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो हर एक सेक्शन का मैक्सिमम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस इसमें दिए गए हैं, लगभग 3000 से ज़्यादा इसमें आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिल जाएंगे, जहां से डायरेक्ट क्वेश्चंस बनने की संभावना रहेगी। तो आप लोग इस बुक को बाई कर लीजिएगा, बहुत ही मिनिमम प्राइस पर आपको मिल जाएगा। बाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब देखिए बात करते हैं नई वैकेंसी की। देखिए इसमें बताया गया है कि 15 अगस्त के बाद सीईटी का संशोधित अधिसूचना जारी हो सकता है। उसके बाद जो भी यहाँ पर नियम जारी होंगे, क्योंकि बात चल रही है cet qualifying का, तो यहाँ पर यह भी बताया है पूरी संभावना है कि शायद ये सीईटी को क्वालिफाई करेंगे। और नई वैकेंसी जो आएगी इस पुलिस सिपाही भर्ती का, जिसमें 5000 से ज़्यादा पद होंगे, ये जो है cet qualifying से हो सकता है। इसमें 4000 मेल कैंडिडेट की वैकेंसी होगी और 1000 फीमेल कैंडिडेट की वैकेंसी होगी। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि यह भी संभावना है कि इन पदों पर सीईटी संशोधित अधिसूचना के बाद भर्ती हो। तो संशोधित अधिसूचना अभी जारी होने की संभावना 15 अगस्त के बाद है। उसके बाद अगर cet qualifying करेंगे तो सभी उम्मीदवार जो है इसमें शामिल हो पाएंगे। और ये वैकेंसी पूरी संभावना है कि इसी साल आएगी। यहाँ पर देख सकते हैं, उम्मीद है कि इन 5000 पदों पर भी भर्ती इसी साल होगी। तो 5000 नई वैकेंसी भी आने वाली है। आप लोग एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। तो चलिए आप लोग तैयारी करते रहिए, बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।